हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स स्वागत आपका अपने ही चैनल कुल्दी वर्ट्स में दोस्तों आज आपने देखा कि मैं आज बात करने वालों परिणामों के उपर हमारे रिजिट्स के उपर जिस तर आज आपने जो अभी परिणामों को दोर चल रहा हैं और बच्चों के रहा हैं किसी आने वाले हैं किसी के आ रहा हैं और आप विद्धारतिय हैं या फिर आप सब्धार् masa पुनिश्थान रगता हैं वो आज मैं बात करने वाला हूं क्या प्रिदार्थ्यों हो सकता है यह फिर प्रणाम है हमारा जीवन रहो तो आपको इसको उपर ध्यान से देखना और समझना इसको बहुत जानना बहुत ज़रूरी है इस पर लोग बात नहीं करना चाहते हैं इस हर वर्जब परिणाम और्जट्स आते हैं बच्छों के तो कहिने कहिं इस पर लोगों के प्रितिक्रिया होती है लेकिन इस पर कोई बात ने करना चाहता तो तो मैं आज आपके सामने यह टोपिक लाया हूँ कि इस पर बात करना बहुत जरूरी है तो वो जो है उस पर में बात करें यहां पर सबसेत जो बात है कि जिन विध्धार्तों का प्रणाम परणां आ या अच्छा आने वाला है वो श्कुन तो खुष रहेंगे, और बिलकु रहना भी चाहिए हुश होना चाहिए, कियोंकि उनको जो प्रयचेर करना में चाहिए, कुछ रहना चाहिए, उनको परिवार को उनकी खुश्यों में साम्ल होना चाहिए, और उनका अच्off रहना चाहिए कहीं कि खुशियां सेंद रहे हैं, खुशियां ही नहीं, मैं तो को हूँगा कि बच्चों का जीवन सेंद रहे हैं, और इस पर बात होने चाहिए, आज आपने देखा होगा इस तरह लोग बच्चों का परिणाम आ रहा है, उनके मन मुता कि अगर बच्चों का परिणाम नही दोस लोगों को दिखने चाहिए लेकिन दूसरी पैस पर आपको को मिलेगा कि बच्चों पर प्रिणामक अप्णै participar का लिप लोगों सब्सक्राइब तो यह कोई नहाँ नहीं हारवर्स देखने को मिलता है हम बच्चों कोई तो कई बहुत सरे बच्चे अपनी जान ले लेते हैं, इन परिणामों के मन मुताबक गुर्ण के परिणाम नहीं आते हैं, और इस पर हमें ध्यान देना होगा, इस पर कोई ध्यान नहीं देता, जिस टाइम बात होती है, उस टाइम लोग चर्चा करते हैं, वापिस उसको नहीं तोला जा सकता है, यहां पर मैं उन पैरेंट से भी कहना चाहूंगा, जो अपने बच्चों पर परिणामों के जिम्नदारी थौपते हैं, और परिणामों के आतार पर ही उनकी जीवन की पूरी कलपना करते हैं, दोस्तों, यह जिन की है, मैं उन सभी से कहना लेकिन जीवन सिर्फ एक बार मिलेगा, बच्चों का बच्चपन एक बार मिलेगा, बार बार नहीं हैगा, और इन बच्चपन में, अगर हम बच्चों को इन परिणामों का अधार पर तोलन हैं, तो कहने कहीं गलत होगा, उस तो इस समय वैसे ही, बच्चों के उपर काफी से जो है कोरोना मामरी का काफी जो है दबाव बना हुआ है situation बिल्कुल critical situation है बच्चों के लिए हम सभी के लिए पहले से काफी दबाव है और आप उनके उपर रिजल्ट सका उनके प्रिणाम उपर और आप उनके पर प्रेशर बनाएंगे तो कहें इनके इस डिप्रिशन का कर है यह फिर महीं आये क्योंकि दो गीता में बिलिखावा हैं गीता में लिक्या यह बाद लिख़िए कि हम कोशिसों के लिए उतार दा ही दोस्तों ये बच्वन बार-बार नहीं मिलता है बच्वन हमारे एक बार मिलता है और यह में जियोन भी एक बार मिलता है हमारे प्रिणाम, हमारे कहिने के जियोन को खतम करने कारण ना बने इस पर हमें ध्यान देना हो इस पर बात होनी चाहिए और करने भी चाहिए, इन सभी बच्चों, हम सभी का यह है, फर्ज बनता है कि हमें इन पर बात करने चाहिए, जिन बच्चों का प्रिणाम अच्छा आता है, वो तो बिल्कुल मेनत करते हैं तो उनको आने भी चाहिए, उनको अप्रिशेट करने भी चाहिए, लेकिन हम उनको जिन बच्चों का प्रिणाम उनके मने मताबिक नहीं आता, उनको decrease में के इमेच, उनको कमजो और नहीं समय में चाहिए, दोस्तों हमारी जिनकी बहुत बड़ी है, हमारे जिवन अभी शुरुआत हुई है बच्चों के आने वाले जिवन में, यह नहीं कि पहले जैसी बात नहीं है, वह आपने समस्ते ते पहले सिर्फ एक जो है हमारा करियर अगर बच्चों के पर नाम जो होगा, उसी पर आधार होगा, उस तो नहीं बच्चों को, आजकल बच्चों में बहुत सारी creativity देखने को मिलती है, कहिन के उस पर सभी parents को ध्यान देना चाहिए, बच्चों में बहुत सारी जैसे कि वो, अगर वो आपको उसमें creativity दिख रहे है, dancing के दिख रहे है, music के दिख रहे है, singing के दिख रहे है, computers के दिख रहे है sports नगर खेल में उसको creativity दिखी है तो उनको appreciate करना चाहिए किसी भी चीज में उसको appreciate करेंगे तो बच्चा कहीं नी-कहीं उसका होसला पड़ेगा और वो आगी जीवन में कहीं नी-कहीं पढ़ाई के लाओ भी अगर उसका किसी चीज में उसका interest होगा तो आगी जाके अच्छे परिणाम लाएगा परिणाम पढ़ाई का हो या पर किसी और चीज का हो परिणाम किसी भी चीज का हो सकता है लेकिन परिणाम मों को पर हमारी जीवन नहीं होने चाहिए और इस बात पर हमें ध्यान दिखने चाहिए कि गीता में भी मैंने जैसे बताएं यह लिखा हुआ है कि हम कोशिसों के लिए उत्रदाई हैं, हम कोशिस कर सकते हैं, बच्चे भी कोशिस कर सकते हैं, लेकिन हम प्रिणाम उक लिए उत्रदाई नहीं है, प्रिणाम जो भी होंगे, वो मन मुताबिक हो, या फिर महीं हो, ले इस वीडियो का आप ज्याद से ज्यादा शेयर करें तो कहीं ने कहीं मुझे पर अच्छा लगीगा और जो है सभी परेंट्स को देखने को मिलेगा कि इस पर हम ध्यान देना चाहिए तो दोस्तों मेरे यह उदिश्यता था इस वीडियो को बनाने के पीछे कि प्रणाम हमारी दोस्तों ऐसे फिर मिलेंगे एक ऐसे वीडियो के साथ है जब तक के लिए आप अपने जिन में अपने आपको कुछ करने का परियास करते रहें और दूसरों को कुछ रखने का परियास करते रहें फिर मिलेंगें लव यू फैंक से टेग केर गोड ब्लेस यू